अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप लोग देख रहे हैं usmanistic। हमारी आज की वीडियो जो है वो एक और scholarship पे है, ठीक है, स्पेशली उन स्टूडेंट्स के लिए जिन लोगों ने अपना बैचलर्स कंप्लीट कर कर लिया हुआ है, अपना अंडर ग्रेड स्टडीज़ जिन लोगों ने कंप्लीट कर ली हुई है और वो मास्टर्स के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं। अब ये जो हमारी scholarship है इसमें हम देखेंगे कि कौन कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, कौन कौन सी आपकी डिग्रीज़ कवर होंगी, ठीक है, कौन कौन से सब्जेक्ट्स जो हैं वो कवर होंगे, आ, उसके साथ साथ ये fully funded होगी या नहीं होगी, लास्ट डेट के एप्लीकेशन की क्या क्या चीज़ें रिक्वायर्ड हैं, ये सारी वीडियो में हम सारी चीज़ें जो हैं वो डिस्कस करेंगे। इसलिए ये वीडियो जो है वो थोड़ी सी लंबी होने वाली है क्योंकि हम इसमें एप्लीकेशन प्रोसीजर भी डिस्कस करेंगे, एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिल करना है। आ, लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाएं सब्सक्राइब करें, क्योंकि अब विद इन फ्यू मंथ्स और उन पे जो है वो इटली के रिलेटेड और डिफरेंट जो भी होंगी, इटली, जर्मनी, ठीक है, रेसमस, सब सब Scholarships पे जो है, शिवनिंग, सब Scholarships पे जो है वो वीडियोज़ आएंगी। तो इसलिए आप लोग जो हैं वो जल्दी से जाएं सब्सक्राइब करें। आप मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपके पास, यूज़र नेम आपके पास आ रहा होगा, ठीक है। तो चलिए चलते अब वीडियो की तरफ। अब जो हमारी आज की scholarship है ये है schwarzman scholars scholarship, ठीक है। और ये scholarship जो है ये यूनिवर्सिटी tsinghua university China के लिए है, ठीक है। और जो tsinghua university जो है ये आ, इसकी रैंकिंग आप देख सकते हैं कि फिफ्टीन इन द वर्ल्ड, ठीक है, sixth globally and first in the Asia, और बहुत ज़्यादा अच्छी यूनिवर्सिटी है। इसको समझ लें कि चाइना की हार्वर्ड यूनिवर्सिटी कहा जाता है, ठीक है। और यूनिवर्सिटी इसको समझ लें कि चाइना की हार्वर्ड यूनिवर्सिटी कहा जाता है, ठीक है। और मज़े की बात यह है कि ये जो scholarship है इसमें हर चीज़ आपकी कवर की जाएगी, ठीक है। आ, हम देखें तो हर साल जो है इस scholarship में काफ़ी ज़्यादा लोग अप्लाई करते हैं और काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स ही सिलेक्ट होते हैं, ठीक है। आ, ये scholarship जो है ये वन ईयर मास्टर्स है, ठीक है। आपने अगर मास्टर्स करना है वन ईयर का होगा, ठीक है, टू इयर्स मास्टर्स नहीं होगा। आ, अब इन लोगों को क्या क्या चाहिए चाहिए, ठीक है, कैसे स्टूडेंट चाहिए जिनके पास लीडरशिप एबिलिटीज़ हों, ठीक है, जो कि एकेडमिक अच्छे हों, जिनके अंदर एंटरप्रेन्योरल स्किल्स भी हों, ठीक है।
अब अगर हम बात करें एलिजिबिलिटी की, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आपके पास जो है वो अंडर ग्रेड की आपके पास डिग्री, मतलब कि अंडर ग्रेड की आपके पास ट्रांसक्रिप्ट होनी चाहिए आपकी जो पूरी आपके पास, आ, और इट डजेंट मैटर कि आपकी कौन सी फील्ड है, हर फील्ड के लोग जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ये अगर देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है there are no requirement for specific field और अंडर ग्रेड स्टडी, ठीक है, ऑल फील्ड्स आर वेलकम। लेकिन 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 आप लोगों ने ये बताना है कि ये जो स्कॉलर्स scholarship है, ठीक है, ये कैसे हेल्प आउट करेगी, ठीक है, आपको आपकी scholarship में। वो भी हम देखेंगे हम जब फॉर्म फिल आउट करेंगे तो उसमें हर चीज़ जो है वो डिटेल में लिखी हुई है। जो एज है आपकी वो अठारह से अट्ठाईस के दरमियान में होनी चाहिए, ठीक है। आप ना ही तो अठारह से कम होनी चाहिए आपकी एज, एज कम तो नहीं होगी, ज़्यादा का इशू होगा यहाँ पे कि ट्वेंटी नाइन ईयर्स से ज़्यादा एज आपकी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आ, अब जो काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स को इशू होता है वो इंग्लिश लैंग्वेज सर्टिफिकेट में होता है। अगर आप जो हैं वो इंग्लिश लैंग्वेज कंट्री जहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज कंट्री जहाँ पे प्राइमरी लैंग्वेज आपकी इंग्लिश है, अगर वहाँ से आप नहीं हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको आइट्स सबमिट करवाने या टॉयफल, ठीक है। लेकिन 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 यहाँ पे एक बहुत अच्छी बात यह है कि अगर आप लोगों ने आइट्स नहीं दिया हुआ, आपने टोफल नहीं दिया हुआ तो कोई बात नहीं है। अगर आपने अपनी अंडर ग्रेड स्टडी में टू इयर्स से ज़्यादा, कम से कम टू इयर्स आपने इंग्लिश में स्टडी किया अपना सारा कोर्स, जो कि पूरे पाकिस्तान में इंग्लिश में ही होता है, और फोर इयर्स डिग्री है या फाइव इयर्स डिग्री है तो वो हम इंग्लिश में ही स्टडी करते हैं, तो फिर क्या करना है, आपको एक इंग्लिश प्रोफिशिएंसी लेटर जो है वो सबमिट करवाना पड़ेगा, ठीक है। वो भी हम देखेंगे एप्लीकेशन में कहाँ पे सबमिट करवाना है। तो अगर आप वो सबमिट करवाएंगे तो आपकी ये जो इंग्लिश लैंग्वेज सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट है वो वेव ऑफ हो जाएगी, मतलब आपने टोएफल और जो आइट्स वगैरह देना है वो वेव ऑफ हो जाएगा, आपको नहीं देना पड़ेगा, ज़रूरत ही नहीं होगी, ठीक है। ये सारे स्टूडेंट हैं, इन लोगों ने ये scholarship हासिल की है। अब इस scholarship में क्या क्या होगा, आपकी एप्लीकेशन फ़ी कवर होगी, आपकी सारी एयर ट्रैवलिंग, आपकी अकोमोडेशन, आपके मील्स, आपकी बुक्स, ठीक है, इवन ये सारी चीज़ें जो है, इवन कि आपको एक पर्सनल लैपटॉप भी दिया जाएगा, ठीक है, और ये सारी चीज़ें जो हैं ये कवर की जाएंगी इस scholarship में। आ, अब जो लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन है वो सितंबर ट्वेंटी, अभी बहुत ज़्यादा दिन है, ठीक है। अभी अगस्त स्टार्ट हुआ है तो अगस्त सितंबर, मतलब ये आपके पास ऑलमोस्ट फिफ्टी डेज़ पड़े हुए हैं, ठीक है। फिफ्टी डेज़ यहाँ पे आ रहा है, fifty days nineteen hours forty nine minutes आपके पास पड़े हुए हैं, ठीक है। और ये प्रोग्राम स्टार्ट होगा नेक्स्ट ईयर जाके अगस्त पूरी, क्योंकि अगर आप लोगों ने फॉल ट्वेंटी थ्री के लिए अप्लाई करना है जो कि अभी करना पड़ेगा आपको, तो जितनी भी Scholarships हैं वो अभी से ही स्टार्ट होंगी, ठीक है। अभी अगर आप अप्लाई करेंगे तो नेक्स्ट ईयर जाके आप एलिजिबल होंगे।
एलिजिबल नहीं, आप अपनी स्टडी स्टार्ट करेंगे, अपने जो भी आपका मास्टर वगैरह होगा। तो यहाँ पे ये एप्लीकेशन को हम देखेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले अगर और कुछ चीज़ें हैं, सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पे दिया हुआ है कि आप लोग ऑनलाइन अप्लाई करेंगे, ठीक है। देन आपके पास ये रेज्यूम आपकी जो है अपलोड करनी पड़ेगी, वो भी हम देखेंगे सारा कुछ। टू पेजेस से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। आपकी जो सीवी है ना वो मैक्सिमम टू पेज की होनी चाहिए, उससे ज़्यादा आपकी सीवी होनी ही नहीं चाहिए। एसेज हैं, दो एसेज हैं, ठीक है। एक लीडरशिप ऐसे होगा और एक जो है वो आपका पर्सनल स्टेटमेंट जो होती है उस पर ऐसे होगा, ठीक है। वो भी सारा देखेंगे। आपकी ट्रांसक्रिप्ट और इसमें लेटर ऑफ रिकमेंडेशंस जो है वो तीन चाहिए। अब हम आगे जाके देखेंगे कि तीन लेटर ऑफ रिकमेंडेशंस किस किस प्रोफेसर या किस किस इंसान से हमें चाहिए, ठीक है। ये डिफरेंट है, तो वो अभी हम जाके देखेंगे कि हमें किस किस लोगों से जो है वो लेटर ऑफ रिकमेंडेशन चाहिए। दूसरा है कि आपको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स फिल है कि आपको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स फिल करने हैं, ठीक है। एक वीडियो इंट्रोडक्शन है, वो भी हम देखेंगे। थर्ड क्या होगा, आपका एप्लीकेशन रिव्यू होगी। अगर आप शॉर्ट लिस्ट होते हैं तो आपका इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू के बाद फाइनली आपको जो है वो सिलेक्ट कर लिया जाएगा। आपकी वीज़ा फ़ीस भी कवर की जाएगी, इसमें हर चीज़ कवर होगी, अय्याशी है समझ लें, ठीक है। और ये सारी चीज़ें हो गई। अब हमने अप्लाई करना है तो सिंपल जो है आप यहाँ पे जाएंगे, ऊपर आ रहा था, या तो फिर यहाँ से अप्लाई नाउ पे, ठीक है, कर लें, ये और अप्लाई नाउ, या फिर आप यहाँ पे स्टार्ट में आपको जो लिंक दे दूंगा तो आप यहाँ से भी अप्लाई नाउ पे जाएंगे तो ये हमारे पास ओपन हो जाएगा। आपने क्या करना है, आपने क्रिएट अकाउंट करना है। ये देख सकते हैं आप, ईस्टर्न डे टाइम है, ठीक है। तो हम ईस्टर्न डे टाइम चेक कर लेते हैं कि इस टाइम क्या हुआ हुआ है, ठीक है। आ, तो उस हिसाब से फिर आप लोगों को एप्लीकेशन जो है वो फिल आउट करनी है, ठीक है। ईस्टर्न, ठीक है। अभी पाकिस्तान में जो हैं वो दोपहर के एक बज के बारह मिनट हुए हैं, ठीक है। और ईस्टर्न टाइम हमसे आलमोस्ट आलमोस्ट आठ घंटे, आठ दस, नौ दस घंटे समझ लें पीछे है पाकिस्तान से, ठीक है। अभी वहाँ पे रात है हमारे पास। क्या क्या इसका मतलब ये है कि आप जो हैं वो बीस है तो इक्कीस सितंबर की सुबह छः सात बजे तक आप अप्लाई कर सकते हैं ईज़िली, आराम से, ठीक है। आ, हमारे पास ये एप्लीकेशन है, आप यहाँ पे जाएंगे क्रिएट एन अकाउंट पे, ठीक है। तो आपको ये एक नए पेज पे लेके जाएगा। यहाँ पे अपने अपनी ईमेल लिखनी है, यहाँ पे आपने अपना फर्स्ट नेम लिखना है, लास्ट नेम लिखना है एंड देन बर्थडे। तो आपको क्या होगा, आपको ना एक ईमेल जाएगी, ये इस तरह की आपके पास एक ईमेल जाएगी। आप जब ये टेम्प्रेरी पिन लिखेंगे तो आप पासवर्ड लिखें एंड देन आपको वो जो है बैक जाते हैं हम, आपको फिर लॉगिन का ऑप्शन देगा। तो फिर आप सिंपली क्या कर सकते हैं, लॉगिन कर सकते हैं उसको।
अब हम सिंपल लॉगिन करेंगे क्योंकि मैंने ऑलरेडी किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे फिर आपने क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट न्यू एप्लीकेशन और देन न्यू न्यू करेंगे तो वो आपकी एप्लीकेशन मैंने ऑलरेडी प्रोग्रेस में है तो मैं इसी को करूँगा, ओपन एप्लीकेशन करूँगा अपनी, ठीक है। तो ये मेरे पास सारी मेरी क्या आ गई है, मेरी एप्लीकेशन आ गई। अब इसको हम फिल आउट करेंगे, ठीक है, और देखेंगे कि क्या क्या चीज़ें रिक्वायर्ड हैं और किस तरह आप लोगों ने पूरा फिल करना है। काफ़ी ज़्यादा इसमें ऑप्शंस हैं तो इसलिए जो है ये वीडियो बड़ी हो जाएगी, तो बिल्कुल भी घबराना नहीं है, ठीक है। फर्स्ट टाइम वही गिवन नेम जो होता है मोहम्मद, ठीक है, लास्ट नेम उस्मान। अब बाकी जो हैं ये सारी जो हैं ये चीज़ें आप लोग छोड़ दें, कोई इशू नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान में नहीं होता ये मिडिल नाम, मिडिल नेम होता है, ठीक है, मगर हम प्रेफर्ड फर्स्ट अदर लास्ट या यूज़, तो ये हम जो है यूजुअली पाकिस्तान में यूज़ नहीं करते। यहाँ पे आपका होगा कंट्री पाकिस्तान, स्ट्रीट एड्रेस यहाँ पे देना है, देन यहाँ पे आपका सिटी, देन रीजन और देन पोस्टल। अब पोस्टल कोड आप लोगों को कैसे फाइंड आउट करना है, तो वो सिंपल आप यहाँ पे जाएं, जिस तरह पोस्टल कोड में खानेवाल का लिखता हूँ तो पोस्टल कोड खानेवाल, तो ये मेरे पास आ जाएगा खानेवाल का, ये ये खानेवाल पिन कोड, ठीक है, पोस्टल कोड, जिप कोड, ये एक ही चीज़ है सारी, ठीक है। तो ये आ गया हमारे पास, ये आ, इंडिया का आ रहा है तो हम खानेवाल पाकिस्तान लिखते हैं, ठीक है। मैं भी देख रहा था कि जी भी आया हमारे पास खानेवाल पाकिस्तान, ठीक है। तो ये हमारे पास आ गया ये, ठीक है, फाइव एट वन फाइव ज़ीरो। तो इस तरह आप कोई भी ज़िप कोड जो है वो इज़िली फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। ये आपकी ईमेल ऑलरेडी दी होगी आप लोगों को, ठीक है। प्राइमरी फ़ोन नंबर यहाँ पे आप लोगों ने लिखना है और ये किस तरह लिखना है, प्लस में, प्लस में, ठीक है, जिस तरह प्लस नाइन टू, ठीक है, या हमारा आ गया कंट्री कोड, ठीक है, एंड देन यहाँ पे हो जाएगा थ्री फोर सेवन, जो भी आपका फ़ोन नंबर है वो आप लोगों ने लिख देना है यहाँ पे। देन हमारे पास ये जेंडर मेल, ठीक है, बर्थ डेट यहाँ पे आप लोगों ने लिखनी है, birth country, birth city, birth region, native language जो कि हमारी उर्दू है, मार्शल स्टेटस, ठीक है, ये सिंगल ही होगा सबका। देन यहाँ पे है प्राइमरी सिटीज़नशिप, तो यहाँ पे आएगा पाकिस्तान। अगर किसी के पास डुअल सिटीज़नशिप है तो ही वो यहाँ पे सेकेंडरी में करेंगे, अदरवाइज़ वो मोस्टली 99.999% के पास सिंगल ही होगी, ठीक है। देन यहाँ पे पासपोर्ट इशूइंग कंट्री, तो वो भी हमारे पास क्या होगा, पाकिस्तान होगा। देन हमें इसे कंटिन्यू कर देना है, ठीक है। ये हमारे पास अब सेव हुआ है। अब अबाउट मी में क्या लिखना है आपने, ये बायोग्राफिकल प्रोफाइल है आपकी, ठीक है। इसमें आप लोगों ने जो है अपने मुतल्लिक लिखना है, ठीक है, आ, क्योंकि जब आप लोग सेलेक्ट हो जाएंगे तो फिर आपकी वो पे आप लोगों की एड्स होती हैं, एड्स या कंपेन्स होती हैं, ठीक है, उसमें आपका नाम होगा और बताएंगे आपके मतलब कि ये हमारा स्टूडेंट जो है पाकिस्तान से है, इसने ये ये किया हुआ है, ठीक है। आपने इसमें अपनी लीडरशिप जो भी आपने अकम्पलिशमेंट्स की हैं अभी वो बतानी है, ठीक है।
हंड्रेड वर्ड्स में बतानी है, उससे ज़्यादा नहीं करना, ठीक है। अपनी फ्यूचर का बताएं कि आप फ्यूचर में क्या करना चाह रहे हैं, थोड़ा सा वो लिखें, ठीक है, ताकि जब आप लोग सेलेक्ट होंगे तो फिर वो वैसे ही आप लोगों की जो है वो आपकी पिक्चर के साथ थोड़ा सा वो लिखेंगे कि ये स्टूडेंट जो है ये सिलेक्ट हुआ और इसकी ये इसने लीडरशिप अकम्पलिशमेंट्स हैं इसके पास और ये इसकी फ्यूचर एस्पिरेशंस हैं, ठीक है। देन हम हमारे पास जो है वो सीवी है, ठीक है, एंड इसको हमें कैसे सेव करना है, इसको हमें जो है वो लास्ट नेम फर्स्ट नेम और रेज्यूम सीवी इस तरह करके सेव करना है। जिस तरह हम जो है ये मेरे पास मेरी रेज्यूम पड़ी हुई है तो इसको हम ऐसे सेव करेंगे। ये आप देख सकते हैं हमने पहले अपना लास्ट नेम लिखना है, ठीक है, ये हो जाएगा उस लास्ट नेम लिखना है, ठीक है, ये हो जाएगा उस्मान मोहम्मद, ठीक है, और रेज्यूम सीवी, ठीक है। ये इस तरह अगर हम देखें तो last name first name resume CV, ठीक है, इस तरह आपने इसको सेव करना है और इस तरह आपने सेव करने के बाद इसको अपलोड कर देना है, ठीक है। आ, ये उसके बाद हमारे पास है वीडियो इंट्रोडक्शन, ये आपको एक मिनट का देना है, ठीक है। इसमें आप लोगों ने अपना बताना है, कोई हाई फाई आपका इंट्रोडक्शन मतलब कि क्वालिटी नहीं चाहिए उन्हें कि आप बिल्कुल जो है ना जिस तरह प्रॉपर एक रूम में बैठ के, ठीक है, प्रॉपर आप एक बंदे हायर करें कि यार मैंने एक यूट्यूब वीडियो बनानी है, ठीक है, एक वीडियो तो आके मुझे बना के दो, ठीक है। सिंपली अपने मोबाइल से आप बना सकते हैं, ठीक है। थोड़ी सी लुक उसमें आपने अपना इंट्रोडक्शन बताना है कि आपका नाम या आपने कहाँ से अंडर ग्रेड किया है, इंटर्नशिप्स कहाँ से की, आपकी क्या क्या एक्सपोजर है आपका, ठीक है, वो सारा। एंड देन जो है मैंने एक और वीडियो में बताया था कि आपको कैसे यूट्यूब पे अपलोड करनी है वीडियोस अपनी, ठीक है। वीडियो लिंक यहाँ पे शेयर हो जाएगा, सिंपल यूट्यूब पे जाएंगे, वहाँ पे अपलोड करेंगे उसको आप जो हैं वो, अब मैं आपको दिखा भी देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आ गए आप, ठीक है, मैनेज वीडियोस में जाते हैं हम लोग, अभी ओपन होगा तो तब तक जो है वो अबाउट मी, ठीक है, देखते हैं। अब ये आपने अपना इंटरेस्ट बताना है कि किस चीज़ में आपका बेस्ट इंटरेस्ट है आपका, ठीक है। तो वो कुछ भी करते हैं, फाइनेंस, ठीक है, ये कुछ भी करते हैं, फ़र्क नहीं पड़ता, और ठीक है, इसे एजुकेशन, ठीक है, और देन हैव यू अप्लाइड तो नो होगा और देन आपको कंटिन्यू कर देना है, ठीक है। अब ये हमारे पास आ गया, ठीक है। ये देखिए अब आपको पब्लिक करने की ज़रूरत नहीं, ये देखिए अब आपको पब्लिक करने की ज़रूरत नहीं है। आप सिंपल क्या करें, यहाँ पे जाएं, पब्लिक की जगह आप करें अनलिस्टेड, ठीक है। अनलिस्टेड होगा तो सिर्फ उन उन इंसान के पास, ठीक है, आपकी वीडियो जाएगी। इसको अगर हम और मैं ओपन कर सकूं आपके लिए ताकि ऑप्शंस आ जाएं सारे, ठीक है। विजिबिलिटी पब्लिक, अनलिस्टेड, ठीक है। अब क्या होगा, अब सिर्फ उन वो लोग इसको देख सकते हैं जिनके पास आ, मेरी वीडियो का लिंक दिया हुआ है मैंने, ठीक है। जिनके पास वीडियो का लिंक नहीं है वो लोग नहीं देख सकते। आप सिंपल क्या करें, अनलिस्टेड कर दें अगर पब्लिक नहीं करना, ठीक है। अगर पब्लिक कर भी देंगे तो किसको भी आ, सर्च में नहीं आएगा, क्योंकि बहुत ऑलरेडी बहुत ज़्यादा चीज़ें यूट्यूब पे पड़ी हुई हैं। तो उसका फिर आप लोगों को क्या करना है, लिंक, ठीक है, लिंक ये हमारे पास आ रहा है, सिंपल इस लिंक को जो है आप लोगों ने पोस्ट कर देना है, वो जो आपको ऑप्शन दिया हुआ था। अब इसमें क्या करना है, इसमें सिर्फ आपको अपनी अंडर ग्रेड की डिग्री का बताना है, ठीक है। ऐड इंस्टीट्यूशन पे जाएं, ठीक है, इंस्टीट्यूशन का नाम, कंट्री पहले चेंज करें, कंट्री करें पाकिस्तान, ठीक है। देन इंस्टीट्यूशन का नाम जिस तरह यूनिवर्सिटी ऑफ द पंजाब है, यूनिवर्सिटी ऑफ द पंजाब, ठीक है, ये आ गया हमारे पास university of the Punjab Lahore, region आ जाएगा हमारे पास पंजाब। यहाँ पे आप लोगों ने सारी डेट बता देनी है, level of study under grad, ठीक है, डिग्री अटेंडेड, बैचलर्स डिग्री, ठीक है, डिग्री अवार्डेड, डिग्री कब मिली है उसकी डेट लिख देनी है आपने। यहाँ पे अपनी फील्ड का मेजर लिख देना है, ठीक है, जिस तरह बिजनेस या केमिस्ट्री, ठीक है, जो भी है। देन यहाँ पे आप लोगों ने जीपीए लिखना है, जिस तरह में आया है थ्री पॉइंट समझ लें फाइव आया है आउट ऑफ फोर, ठीक है। इंग्लिश प्राइमरी, ठीक है, ये अगर येस नहीं करेंगे तो काम ख़राब हो जाएगा, क्योंकि जो हमने बाद में इंग्लिश प्रोफिशिएंसी लेटर देना है, ठीक है, वो यहाँ से श्योर हो जाए उन्हें कि भाई वाकई इसकी प्राइमरी लैंग्वेज जो थी इंस्टीट्यूशन में वो इंग्लिश थी, ठीक है। अब यहाँ पे है डिग्री डेजिग्नेशन, ठीक है, first class honours, second class honours, ये छोड़ दें, ये हमारे पाकिस्तान में नहीं होता, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, अपनी ट्रांसक्रिप्ट जो है वो सबमिट करवानी है, सेम उसी तरह ही लास्ट नेम, फर्स्ट नेम और इंस्टीट्यूशन नेम, जिस तरह university of the Punjab Lahore Pakistan, ठीक है, उससे सेव करनी है आपको। Will you have completed your under degree, अब यहाँ पे है कि अगस्त एक दो हज़ार तेईस से पहले पहले आपकी डिग्री ख़त्म हो जाएगी या नहीं होगी, तो वो वो अब आप लोगों को पता होगा कि ख़त्म होगी या नहीं होगी। देन हमारे पास यहाँ पे लैंग्वेज स्किल्स है, ठीक है, उसमें वही है, ठीक है, ऐड लैंग्वेज आप करें इंग्लिश। देन यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, I have study for for at least two years, ठीक है, study for for at least two years, ठीक है। तो यहाँ पे उसके बाद आ जाएगा इंग्लिश, ठीक है। और यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है कि if you are non native speaker, अच्छा ये सिंपल लिख दें कि मेरी जो यूनिवर्सिटी है, ठीक है, इंस्टीट्यूशन एजुकेशन, वो प्राइमरी लैंग्वेज उसकी जो है वो इंग्लिश है, ठीक है, वो मैंने बिज़नेस में कोर्स किया हुआ है, वो पूरा इंग्लिश में था, ठीक है, वो लिख दें बस। फिफ्टी वर्ड्स लिखने आपको थोड़े से, तो वो लिखें और इतना फ़ारिग कराएँ इसे, इतना ख़ास सीन नहीं है।
देन हमारे पास है लीडरशिप रोल्स, ठीक है। इसमें आप लोगों ने बताना है कि आप लोगों ने कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस ज्वाइन की हैं, ठीक है। उसमें अगर आप लोग मेंटोर थे या आप लोग उसमें आप एम्बेसडर थे, उसमें आपने कोई भी काम किया है, ठीक है, सिंपल लिखें। अगर आप लोगों को कोई अवार्ड वगैरह भी मिला है तो आप वो भी यहाँ पे लिख सकते हैं। देन यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन का नाम आएगा, वो सारी चीज़ें और आएगा वो सारी चीज़ें और बता दें कि आप लोगों को क्यों मिला है, ठीक है। जितने यहाँ पे ज़्यादा लिख सकते हैं वो लिखें। देन हमारे पास प्रोफेशनल एक्सपीरियंस है, अगर आप लोगों के पास है तो वो लिखें, अदरवाइज़ खाली छोड़ दें। उसके बाद है हमारे पास एसेज का, ठीक है। एसेज में आप देख सकते हैं यहाँ पे कि हमने दो एसे लिखने हैं, ठीक है, और ये हमने वहाँ पे उसके बाद अपनी फ़ाइल को सेव करना है। अगर हम बात करें किस तरह सेव करना है तो लीडरशिप ऐसे में आपको वैसे ही लास्ट नेम, ठीक है, फर्स्ट नेम और leadership, last name, first name और स्टेटमेंट ऑफ पर्पस, ये वर्ड फाइल में लिखना है आपको। देन आपको वर्ड फाइल जो है वो शेयर कर देनी है, या आप अगर पीडीएफ भी शेयर कर रहे हैं तो उसको भी वैसे ही आप लोगों ने सेव करना है, ठीक है। अब इसमें लीडरशिप में क्या लिखना है आपने, आपने बतानी है कि कोई चैलेंज अपॉर्चुनिटी, ठीक है, आपने फेस की है, ठीक है, तो आपने उसको कैसे सोल्व आउट किया था, और आपकी इंटरपर्सनल स्किल्स बतानी है, ठीक है, और ये सारी आ, के कोई भी एग्जांपल दे के कोई भी एग्जांपल दे दें आप, ठीक है, कि कोई भी ऑब्स्टेकल हुआ हो तो आपने किस तरह उसको उसमें जो है वो पॉजिटिव चेंज लेके आए अपनी कम्युनिटी में, आपको कोई भी ऑब्स्टेकल फेस करना पड़ा कम्युनिटी में, देन आपने कौन सा इनिशिएटिव लिया उसके लिए, ठीक है। ये सेवेंटी फिफ्टी वर्ड्स होने चाहिए मैक्सिमम जो पर्सनल स्टेटमेंट है, जिसमें आपको बताना है कि आप जो है वो किस तरह ये सारी चीज़ें, वो पर्सनल स्टेटमेंट में हर चीज़ आ जाती है, सोशली, कल्चरली, ठीक है, आपकी बिजनेस के, आपके सब्जेक्ट के रिलेटेड, कि आपको कैसे ये जो scholarship है कैसे हेल्प आउट करेगी आपके फर्दर जो आपके फ्यूचर ड्रीम्स है, आपके फ्यूचर गोल्स हैं उनको अचीव करने में, ठीक है, आपके पुराने क्या गोल्स थे, ठीक है, आपने उसको लाइन अप करना है अपने फ्यूचर गोल्स के साथ, बताएं कि मैंने ऑलरेडी ये काम किया हुआ है, ठीक है, एंड फ्यूचर में मैं ये करना चाह रहा हूँ। देन हमारे पास दो शॉर्ट क्वेश्चंस हैं जिसमें ये है कि ये जो scholarship है ये आपको कैसे हेल्प आउट करेगी, एंड लास्ट वन इज़ के कोई एक ऐसी चीज़ जो आपने पीछे जितना भी कुछ लिखा है वो आपने लीडरशिप क्वालिटी लीडरशिप ऐसे में लिखा है, आपने पर्सनल स्टेटमेंट में लिखा है, आपने आ, ये फर्स्ट क्वेश्चन में लिखा है। इसके अलावा अगर आप कोई स्पेसिफिकली कोई चीज़ बताना चाह रहे हैं, आप बताना चाह रहे हैं कि मैं आ, वो ब्लाइंड हूँ, ठीक है, या फिर आपके पास कोई अच्छी आप बता सकते हैं कि मैं गिटार बजाता हूँ, ठीक है, कुछ भी आप बताना चाह रहे हैं, ठीक है, एडमिशन कमेटी को कुछ भी आप अपनी कम्युनिटी के मतलब कम्युनिटी में चेंज लाना चाह रहे हैं, आपने कम्युनिटी में चेंज लाया है, आपको ये वाले अवार्ड वो अवार्ड्स वगैरह हो गई, या उसके अलावा कुछ भी अगर आप बताना चाह रहे हैं, ठीक है, तो वो आप इसमें हंड्रेड वर्ड्स में लिख सकते हैं।
देन रिकमेंडेशंस होंगी, that is the most important, ठीक है। अब ये जो तीन रिकमेंडेशंस हैं ये तीन डिफरेंट लोगों से होगी। एक आपके प्रोफेसर से जिसने आपको पढ़ाया हुआ है, ठीक है, जो कि जानता है कि आपके पास कौन कौन सी एकेडमिक एबिलिटीज़ हैं। सेकंड वन इज़ कोई ऐसा इंसान uh, जो कि आपकी लीडरशिप एबिलिटीज़ को जानता हो, ठीक है। ये आपका कोई भी सुपरवाइज़र हो सकता है, आपका एम्प्लॉयर हो सकता है, आपका मेंटोर हो सकता है, ठीक है, फैकल्टी मेंबर हो सकता है, कोई भी हो सकता है। द थर्ड वन इज़ के कोई भी आपका एम्प्लॉयर या आपका मेंटोर जो कि आपकी करंट सिचुएशन को जानता हो, जिसको पता हो कि अभी आप क्या करें, आपके फ्यूचर ड्रीम्स क्या हैं, ठीक है, आप आ, के पास क्या ऑप्शंस हैं, आपके पास क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, ठीक है, वो लिख सकता है यहाँ पे। और आपको सिंपली क्या करना है, ऐड रिकमेंडर करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको कोई भी डॉक्टर है तो डॉक्टर मिस्टर, ठीक है, उसका नाम ईमेल है ना, तो ईमेल आपने देखना है कि वो करेक्ट होनी चाहिए। तो वो क्या होगा, आपके रिकमेंडर को एक और ईमेल चली जाएगी, ठीक है। वहाँ से आप क्या कर सकते हैं, और वहाँ पे ना आपको शो होगा कि ये मोहम्मद उस्मान का का आपने रिकमेंडेशन लेटर अपलोड करना है, तो उनके पास ईमेल जाएगी, उसमें आपका रिकमेंडेशन लेटर अपलोड होगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे स्टेटस चेंज हो जाएगा, वहाँ पे लिखा जाएगा कंप्लीट, ठीक है। इसी तरह आपने सारे करने हैं। ये थोड़ा सा है हमारे पास कि आपको यहाँ पे हैव यू एवर विदड्रॉन, तो यहाँ पे नो आ जाएगा, यहाँ पे भी नो आ जाएगा, अरेस्टेड नो, यहाँ पे भी नो आ जाएगा, ठीक है। एडिशनल इंफॉर्मेशन है, इसमें तो ज़्यादा कुछ भी नहीं था। अच्छा, इसमें सिंपल लिखने कंट्री पाकिस्तान, ठीक है, और सिटी कहाँ से आपका जो है आप इंटरव्यू डे, इंटरव्यू लोकेशन का कौन सी होगी आपकी। देन ये है कि आप कोई भी बता सकते हैं कि इसको बस नॉट एप्लीकेबल कर दें, ठीक है। देन यहाँ पे है कि अदर, ठीक पे है कि अदर, ठीक है, अदर के बाद if other please provide below, तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पे मेरे यूट्यूब का लिंक शेयर कर सकते हैं सिंपली, ठीक है, थोड़ा सा आ, या फिर अगर आपने नहीं करना, आपका दिल नहीं चाह रहा कि यार फारिग कराओ इस बंदे को, ठीक है, वेला बंदा है, तो आप क्या करना है, आप यहाँ पे कोई भी ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल का लिखना है तो सिंपल अदर पे जाएं, ठीक है, और यहाँ पे क्या करें, आप यूट्यूब चैनल का लिंक अपलोड कर दें। उसके बाद है कि मिलिट्री सर्विस अगर आपने किया तो नॉट एप्लीकेबल ही होगा यहाँ पे। यहाँ पे आप एशियन भी कर सकते हैं, ठीक है, अगर करना चाह रहे हैं, नहीं करना चाह रहे हैं ना करें, डजेंट मैटर, ठीक है। देन आपको कंटिन्यू करना है, लास्ट में आपको अपने सिग्नेचर्स करने हैं, ठीक है, यहाँ पे फुल नेम कैपिटल लेटर्स में, और यहाँ पे हो जाएगा आपका रिव्यू। रिव्यू में अब क्या बताएगा वो आपको कि आपके कौन कौन सी चीज़ें रहती हैं। अब देखें रिव्यू में वो मुझे बता रहा है कि अबाउट मी में आपका सीवी मस्ट अप मस्ट अपलोड करना है।
बायोग्राफिकल प्रोफाइल मस्ट आपने करनी है, लीडरशिप आप मस्ट मस्ट, ये सारी चीज़ें आपको मस्ट करनी है। उनके अलावा जो सारी चीज़ें हैं वो ऑप्शनल हैं, ये चीज़ें आपको मस्ट अपलोड करनी है, अदरवाइज़ आपकी, आपको यहाँ पे ऑप्शन ही नहीं आएगा सबमिट का, ठीक है। तो आई थिंक सो काफ़ी लंबी जो है वीडियो होगी या बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन कर दिया मैंने इसमें, लेकिन अगर फिर भी आप लोगों को कोई इशू है, ठीक है, तो आप लोग जो हैं वो Instagram पे मुझे रीच आउट कर सकते हैं। यहाँ ये आप देख सकते हैं, apply for one year fully funded master program at Tsinghua University in Beijing, ठीक है, जिसे हार्वर्ड यूनिवर्सिटी भी कहा जाता है चाइना का। और तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत ज़्यादा ख्याल रखें और इसी तरह की वीडियोस भी आती रहेंगी अब कि आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में पीएचडी के लिए, या फिर जो भी प्रोसेस होगा, ठीक है, जो भी प्रोसीजर होगा, अगर आपने ईमेल करनी है प्रोफेसर को तो वो भी वो आता रहेगा। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।